हेलो ऑल, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। सो गाइस, आज की जो रीडिंग है हमारी वो हम करने वाले हैं आपके पार्टनर के लिए ही हम रीडिंग करेंगे कि AAKHIR WO AAPSE CHAHTE KYA HAIN, है ना। तो बहुत सारे लोग अपने पर्सन के बिहेवियर से बहुत परेशान हैं और उनको बिल्कुल भी नहीं समझ में आ रहा कि आखिर ये बंदा या बंदी चाहती क्या है मुझसे, है ना। तो इसी टॉपिक पे हम लोग आज की हमारी रीडिंग करेंगे। सो गाइज़, आज सुबह की आप लोगों ने एंजल गाइडेंस देखी या नहीं? ज़रूर देखा होगा आप लोगों ने। और इसी तरह मेरे साथ हर सुबह आप लोग जुड़ते रहिए एंजल गाइडेंस सुनने के लिए कि आपका दिन कैसा आज जाएगा और क्या-क्या आपको करनी चाहिए अपने लाइफ में चेंजेस। <laughs> सो उसके लिए हम जो है ना एंजल गाइडेंस उसमें देखेंगे, ठीक है। सो अभी हम बात करते हैं इस टॉपिक की, आखिर आखिर आपके पार्टनर आपसे चाहते क्या हैं, है ना। चलो देखते हैं कि क्या चाहत है उनकी। <laughs> सो, हमेशा की तरह ये एक जनरल रीडिंग रहने वाली है, वैसे ही लेना है आपको। और रीडिंग जिनके साथ भी रेजोनेट करती है प्लीज़ आप लोग चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। बहुत सारे लोग हैं जो चैनल को सब्सक्राइब ही नहीं कर रहे हैं, सिर्फ वीडियो देख रहे हैं और वीडियो देख करके बस वीडियो देखने से मतलब है उनको, चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं। भाई मेरे, बहना मेरी। <laughs> आज क्योंकि चैनल सब्सक्राइब करने में जो है ना कुछ नहीं लगता है, फ्री ऑफ कॉस्ट है। सो आप लोग प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब करो ताकि मैं भी मोटिवेट हूँ और तब जाके जो है ना मैं भी, मुझे भी अंदर से लगेगा कि हाँ मेरे साथ जो है ना मेरे व्यूअर्स तो मेरे साथ जुड़ रहे हैं और अ, मैं जो है ना उनके लिए और अधिक से अधिक वीडियो लाऊं। तो मेरी मेहनत का फल बस इतना सा है कि आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। सो चलो please please universe please guide me. जिनको भी मुझसे पर्सनल रीडिंग लेनी है ना व्हाट्सअप नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। प्लीज़ गाइड मी। पहला कार्ड मेरे पास आया है एट ऑफ वैंड्स। ओके, वो आपसे चाहते क्या हैं आखिरकार, है ना। So please universe guide me, please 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 guide me, please please guide me, please guide me, please guide me. Okay, seven of swords, seven of swords. Okay, वो आपसे चाहते क्या हैं? Please please universe please guide me, please guide me, please please guide me, please guide me. Queen of swords. Okay, please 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 guide me, please guide me.
Four of swords, okay. और कार्ड देखते हैं, प्लीज़ गाइड मी। यहाँ पे जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस स्ट्रांग है अभी अभी के कार्ड्स में। <laughs> Okay, page of cups, okay. So guys यहाँ पे कार्ड्स जो है मेरे पास, मैं आपको साइन बता देती हूँ पहले। मैं अभी इतने ही कार्ड्स निकालूंगी, इसके बाद मैं दूसरे डेक से जो है ना और कार्ड्स निकालूंगी, ठीक है। So bottom of the deck है queen of pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn. यहाँ पे है Cancer, Scorpio, Pisces, Gemini, Libra, Aquarius, Aries, Leo, Sag, ठीक है। तो सारे ही एलिमेंट्स हैं और सारे ही साइन हैं हमारे पास। तो बात करते हैं यहाँ पे क्वीन ऑफ पेंटिकल्स की। सो आपसे वो क्या चाहते हैं, है ना, आखिरकार वो आपसे चाहते क्या हैं? तो देखो, सबसे पहले तो वो चाहते हैं आपसे कि आप अपना जो है ना यहाँ पे आप अपना ईगो कम करो, ठीक है। आपके अंदर शायद बहुत ज़्यादा कह सकते हैं ना कि आप उनको बहुत ज़्यादा ईगो कहें या फिर कहें तो आपकी वो अदा ही है, लेकिन आपके पर्सन को लगता है कि हाँ वो तो बहुत ईगो वाली है, है ना, या वाला है। तो यहाँ पे कार्ड्स बता रहे हैं कि आपके पर्सन आप आपसे चाहते हैं कि आप उनसे नॉर्मल बात करो, अच्छे से बात करो, बहुत ही प्यार से, क्योंकि इनको गुस्से, है ना, गुस्से में बात करना इनको लगता है ना कि अरे आ, मेरे साथ मेरे से गुस्सा क्यों, है ना। तो बहुत सारे लोगों को परेशानी होती है। सो वही आपके पार्टनर चाहते हैं कि आप इसको थोड़ा कम करो अपने जो है ना एक अपनी सिचुएशन कहें तो, या फिर कहें तो आपकी जो खूबसूरती है, ठीक है, आपकी खूबसूरती के लिए आपके पार्टनर बहुत आपके दीवाने हैं, <laughs> है ना, आपके दीवाने हैं। तो आपसे वो क्या चाहते हैं, है ना, आपसे वो क्या चाहते हैं, वो ये चाहते हैं कि आप हर जगह हर सिचुएशन में उनके लिए स्टैंड लो, है ना। वो लें या नहीं लें उनको ये नहीं सोचना है, लेकिन आपसे एक्सपेक्टेशंस हैं कि जो है ना ये मेरे लिए स्टैंड ले, ठीक है, ये मेरे लिए स्टैंड ले। और आपकी खूबसूरती भी है, आप बहुत मैच्योर हो, बहुत मैच्योरिटी के साथ हर वर्क करते हो। तो यहाँ पे कार्ड तो यही बता रहे हैं कि आपके पर्सन जो है वही कर रहे हैं, ठीक है, मतलब कि आपकी बातें मानना या फिर आपकी बातें सुनना, इनको सब चीज़ आपके अंदर पसंद है। लेकिन क्या है कि अभी ये चाहते हैं कि नहीं, मेरे सामने थोड़ा सा जो है ना आप अपना गुस्सा कम करो और ये जो है ना अपना ईगो कम दिखाओ, है ना। अभी तो ये पर्सन यही चाहते हैं आपसे, क्योंकि अकड़ में बात करना इनको पसंद नहीं, मतलब कि कोई इनसे अकड़ में बात करे ना तो इनको पसंद नहीं, ये अकड़ में बात करे तो सही है, चलता है <laughs> ठीक है। तो आपके पार्टनर की एनर्जी ये है।
वो आपसे यही चाहते हैं, ठीक है। नॉर्मल बहुत प्यार से सारी चीज़ों को हैंडल करना, है ना। तो यहाँ पे सेकंड कार्ड जो है मेरे पास, यहाँ पे एट ऑफ वैंड्स का कार्ड है। ये आपसे बहुत ही खुल के बात करना चाहते हैं, बहुत ही प्यार से जो है ना ये पर्सन बात करना चाहते हैं और प्यार से ही इस रिलेशनशिप को आगे भी ले जाना चाहते हैं। ये पर्सन आपसे मिलना चाहते हैं, ठीक है। आ, आप लोग लॉन्ग डिस्टेंस पे हो, यहाँ पे ये पर्सन मिलना चाहते हैं आपसे, मिल करके सारी चीज़ों को क्लियर करके इनको बात करनी है, इनको बात करना है आपसे, क्योंकि यहाँ पे जो है ना ये पर्सन तो बहुत चाहते हैं कि ये जो दूरियाँ हैं आप दोनों के बीच में, है ना, ये दूरियाँ जो है ना ये मिलके ख़त्म होंगी। यानी कि चीज़ों को क्लियर कैसे किया जाएगा, यहाँ पे आपके पर्सन को ये लग रहा है कि चीज़ों के हम चीज़ों को जो है ना हम यहाँ पे क्लियर कैसे करेंगे, तो मिल के हम बातें करेंगे तब जाके ये सारी चीज़ें क्लियर होंगी, ठीक है। तो आपके पर्सन आपसे ये चाहते हैं, ओके। सेवन ऑफ सॉर्ड्स, आपके पर्सन क्या चाहते हैं, देखो ये कार्ड सेवन ऑफ सॉर्ड्स किस तरह जो है ना ये जो है ना ये ये चोरी कर रहे हैं जनाब <laughs> देख रहे हो, ये चोरी कर रहे हैं जिस तरह का आ, या फिर कहें तो ये झूठ बोल रहे हैं, है ना। ये कहते हैं ना कि आपके एक तो सीन एक तो चोरी ऊपर से सीना चोरी, है ना, कहावत सुनी है आपने। तो यहाँ पे ये पर्सन का यही है, यानी कि आपके पर्सन ने आपको धोखा दिया, आपको तकलीफ़ दी, आपसे झूठ बोला, लेकिन ये क्या ये क्या आपसे चाहते हैं कि नहीं तुम मत पूछो, मैं ऐसा नहीं हूँ, मैंने ऐसा कुछ किया ही नहीं है, है ना। तो ये पर्सन तो यही चाहते हैं कि आपसे आप इनसे जो है ना इनके बारे में इनको लेकर के क्लियरिटी मत मांगो, है ना। इन्होंने क्या किया है, क्यों किया है आपके साथ ये चीट, ये धोखा, ये आप मत पूछो। ये पर्सन ये चाहते हैं, है ना। बहुत ही <laughs> शातिर दिमाग के हैं आपके पार्टनर, और इन्होंने ज़िंदगी में या कहें तो आप दोनों के रिलेशनशिप में बहुत कुछ छुपाया है, बहुत आ, कुछ जो है ना इस पर्सन ने अपने दिल में, देखो ये पर्सन जो है ना आ, आपके सामने ही छल करते रहे, लेकिन आपको बिल्कुल भी समझ में नहीं आया है, ठीक है। तो यहाँ पे ये एक मुझे दिख रहा है कि आपके पर्सन ये चाहते हैं कि आप इनको क्लियरिटी, इनसे क्लियरिटी मांगो ही नहीं कि इन्होंने ऐसा क्यों किया, आपसे ये झूठ क्यों बोला, इन्होंने आपके साथ चीट क्यों किया, है ना। तो आप आपसे आपके पार्टनर चाहते हैं कि नहीं आप ये मत पूछो, है ना, मैं क्यों स्टैंड नहीं लेता हूँ आपके लिए, ये आप इनसे मत पूछो, है ना। तो ये पर्सन स्टैंड भी नहीं लेते हैं आपके लिए, जहाँ स्टैंड लेने की बारी आती है वहाँ पे एक कदम पीछे ही खसक जाते हैं, ठीक है। तो ये पर्सन नहीं चाहते हैं कि आप इनसे कुछ क्लियर करो, है ना, क्लैरिटी मांगो, लेकिन इनको क्लैरिटी चाहिए आपके आ, आपके लिए जो है ना इनको क्लैरिटी चाहिए, लेकिन ये क्लैरिटी देने को तैयार नहीं है। <laughs> ठीक है, तो यहाँ पे देख रहे हो ये पर्सन कितना सेल्फिश है, सेल्फिश कितना दिख रहे हैं ये पर्सन। यहाँ पे मुझे कार्ड यही बता रहे हैं कि आपके पार्टनर जो हैं यहाँ पे आ, ये चाहते हैं आखिरकार ये जो है ना, आखिर ये पर्सन चाहते क्या हैं, तो देख लो इनको क्लैरिटी नहीं देनी है, लेकिन आपसे इनको क्लैरिटी चाहिए। <laughs> क्वीन ऑफ सॉर्ड्स, यहाँ पे ये पर्सन को ऐसा लग रहा है कि जैसे कि आप उनको बहुत रूडली बिहेव कर रहे हो। मैंने पहले भी बताया है ना, क्वीन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड देख के मैंने आपको बताया कि ये पर्सन बहुत आ, इनको लग रहा है कि आप बहुत रूडली हो, बहुत रूडली बिहेव कर रहे हो इनके साथ। और यहाँ पे मुझे ये भी दिख रहा है कि आपके पर्सन जो है ना आपको आपको सेल्फिश समझ रहे हैं, आपको जो है ना ये पर्सन ऐसा समझ रहे हैं, ये इनको ऐसा लग रहा है ना कि मुझ पे ये जो है ना मुझको ये गाइड कर रही है या कर रहा है, मुझे क्यों ये बार बार उस सिचुएशन में इस उस सिचुएशन को बोलता है या बोलती है कि ये करो वो करो, है ना। एक होता है ना कि ऑर्डर, है ना, तो यहाँ पे इनको ऐसा भी लग रहा है कि ये मतलबी है, मतलबी है ये पर्सन, ये खुद मतलबी हैं, खुद ही सेल्फिश है, लेकिन आपको समझ रहे हैं, ठीक है। तो आपसे क्या चाहते हैं कि आप इनके साथ ऐसा बिहेव ना करो, नॉर्मल बिहेव करो, है ना, प्यार से बात करो। इनको रूडनेस बिल्कुल भी पसंद नहीं है कि इनको कोई भी रूडली होकर के बोले, इनको बिल्कुल पसंद नहीं है। इसलिए जो है ना ये पर्सन जो है आ, हो सकता है कि आपसे आपसे भी रूडली बिहेव ही कर रहे हैं या नो कॉन्टैक्ट में हो सकते हैं, है ना। तो ये आखिरकार आपसे चाहते क्या है, तो देख लो आखिर ये पर्सन चाहते क्या है, तो प्रेम से बात करना, है ना, प्रेम से बात करना इनको। ओके, सो यहाँ पे फोर ऑफ सॉर्ड्स का कार्ड है। ये पर्सन आपसे क्या चाहते हैं? ये पर्सन चाहते हैं कि आप इनको जो है ना, आम, देखो ये पर्सन आपके बारे में बहुत ज़्यादा सोचते हैं, स्पेशली जो नाइट का टाइम होता है ना, जब आदमी बिस्तर पे जाता है, सपने देखता है, तो ये पर्सन के दिल में जो कहते हैं ना कि जो चीज़ें क्लियर नहीं है उसके लिए जो है ना ये क्लियर होना चाहते हैं आपके पर्सन। और यहाँ पे मुझे ये भी दिख रहा है कि हाँ ये पर्सन जो है ना क्लियर कहीं हद तक होते भी हैं, लेकिन फिर क्या होता है, फिर इनके माइंड में एक एक बातें जो है ना आने लगती हैं, ठीक है। तो यहाँ पे कार्ड्स यही बता रहे हैं कि आपके पार्टनर जो हैं आपसे चाहते हैं कि आप जो है इनको सब चीज़ क्लियर करके बता दो कि हाँ क्या क्या हुआ था पास्ट में, जो भी आप दोनों के बीच में मिसअंडरस्टैंडिंग है।
जो भी सिचुएशन है उसको लेकर के आप खुल के इनसे बात करो और उसको क्लियर करो, तभी जो है ना ये आ, ये आपके बारे में जो है ना आगे के फ्यूचर के बारे में आपके साथ सोचेंगे। अभी तो फ़िलहाल इनका माइंड घुमा हुआ है, इधर का उधर उधर का इधर कर रहे हैं ये पर्सन। तो मुझे दिख रहा है कि हाँ ये जो है ना आ, दिख रहा है कि आपके पर्सन आपके बारे में सोच रहे हैं और ये क्या हो रहा है यहाँ पे फ्यूचर के बारे में भी प्लानिंग करने के बारे में सोच रहे हैं, लेकिन पहले चाहते क्लियरिटी दो। <laughs> तो आखिर आपसे ये चाहते हैं, आखिरकार यही चाहते हैं। पेज ऑफ कप्स, ये पर्सन आपको प्रपोज़ल देने के बारे में भी सोच रहे हैं, ठीक है। ये पर्सन आपको प्रपोज़ल देना चाहते हैं। ये क्या चाहते हैं आपसे? आप आप इनका प्रपोज़ल एक्सेप्ट करो या तो आप इनको प्रपोज़ल दो। <laughs> ठीक है, क्योंकि इनको तो देना है प्रपोज़ल आपको, ये प्रपोज़ल देंगे आपको। ये चाहते हैं कि देखो, सबसे पहले तो इस पर्सन ने आपके साथ सपने बहुत ज़्यादा देखे हैं, बहुत खूबसूरत सपने देखे हैं, और वो आ, वो सपने पूरे ना होना तो क्या होता है कि आदमी बौखला जाता है, ठीक है। तो आपके पार्टनर की एनर्जी वही है, आपके पार्टनर जो है ना आपसे जुड़े हैं, आपसे कनेक्ट है, आपसे प्यार करते हैं। इनकी एनर्जी यही है कि ये आपसे चाहते हैं, आपसे भी वही चाहते हैं, जो प्यार ये करते हैं वही प्यार आप भी करो इनको। तो प्यार तो करते हो, लेकिन ये पर्सन जो है ना थोड़ा सा इनका माइंड घुमा हुआ है <laughs> ठीक है, इसलिए जो है ना ये पर्सन समझ नहीं पा रहे हैं कि आ, आप जो है ना आप लॉयल हो और आप इनको भी चाहते हो, लेकिन ये पर्सन को शायद शायद कुछ लग और लगता है कि नहीं इसका किसी और के साथ है ना रिलेशन है, तो थोड़ा सा जो है ना यहाँ पे इसलिए इस पर्सन को डाउट है और ये पर्सन सोचते बहुत ज़्यादा हैं। सो, चलो देखते हैं। Please universe guide me, please guide me, आखिरकार इनके पार्टनर इनसे क्या चाहते हैं, प्लीज़ आखिर क्या चाहते हैं वो। Please guide me, please guide me, please guide me. Page of cups, इस इस डेक से भी पेज ऑफ कप्स का कार्ड है, यहाँ पे भी पेज ऑफ कप्स का कार्ड था, ठीक है। दोनों ही डेक से पेज ऑफ कप्स का कार्ड आया है मेरे पास। और कार्ड देखते हैं। Please guide me, please guide me, please guide me, please please please. Four of wands, wow, क्या चाहते हैं ये? Please guide me, please guide me, please guide me.
Ace of Pentacles, oh <laughs> wow, please guide me. The Fool का कार्ड है, okay, please guide me. Last card, Five of Wands, hmm, bottom of the deck the Moon. देखो गाइस, यहाँ पे जो कार्ड्स बता रहे हैं मुझे कि आपके पर्सन के सामने शायद आ, किसी ने झूठ बोला है, किसी ने इनको कुछ और दिखाया है, लेकिन सच्चाई कुछ और थी, है ना। थर्ड पार्टी सिचुएशन आई है यहाँ पे, जिसकी वजह से आपके पार्टनर बहुत ही ज़्यादा उदास, बहुत ज़्यादा परेशान। आप दोनों के बीच में मैंने कहा ना कि शायद मिसअंडरस्टैंडिंग है, इसकी वजह से आप दोनों का रिलेशन ऐसा हो गया है, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे यही दिख रहा है कि आपके पर्सन को अब सच्चाई का पता चलेगा, ठीक है। यहाँ पे चेंजेस आने वाले हैं। आपके पर्सन जो है ना यहाँ पे आपसे क्या चाहते हैं कि ये जो देखो, ये जो सच है, या कहें तो ये जो इनसे झूठ बोला है थर्ड पार्टी ने, है ना, इसी के बारे में तो ये पर्सन सोचते हैं। मैंने कहा ना कि इनको कुछ है, इनके अंदर कुछ है, डाउट है, इसको ये क्लियर करना चाहते हैं, तो इसीलिए तो है ना ये पर्सन सोच रहे हैं। और यहाँ पे देखो वही कार्ड आया है मेरे पास, बॉटम ऑफ the deck, है ना। तो यहाँ पे सच्चाई चाहते हैं आपके पर्सन, और जैसे ही इनको सच्चाई पता चलेगी ना, ये पर्सन भागते भागते आएंगे आपके पास, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो कि आप दोनों के बीच में मिसअंडरस्टैंडिंग, एक अच्छा खासा रिलेशन चल रहा होता है, लेकिन कोई तीसरा उसमें कूद जाता है और सारा रिलेशन तहस नहस हो जाता है, है ना। तो यहाँ पे यही है कि आपके पार्टनर आपसे चाहते हैं कि जो ये चीज़ें हैं, जो ये मिसअंडरस्टैंडिंग है, जो ये लड़ाई झगड़े हुए हैं आप दोनों के दरमियान, आप दोनों के बीच में बहुत सारे आर्गुमेंट्स हुए हैं, फैमिली इश्यूज हैं, जो भी है, लेकिन ये पर्सन चाहते हैं उसको ख़त्म करना, है ना। ये चाहते हैं उसको ख़त्म करो, जो फैमिली इशू भी है या फिर आप दोनों के बीच में लड़ाई झगड़े जो भी हुए थे उसको ये ख़त्म करना चाहते हैं आपके पार्टनर। तो मुझे तो दिख रहा है कि हाँ, ये पर्सन चाहते हैं एक नई शुरुआत करना, क्योंकि यहाँ पे the fool का कार्ड है, एक न्यू बिगनिंग करना, ठीक है। क्योंकि ये जानते हैं कि आप जो है ना बहुत इनोसेंट हो, बहुत ही प्योर हार्ट के पर्सन हो, प्योर सोल हो, है ना। तो यहाँ पे आपके पर्सन आपसे क्या चाहते हैं, वो चाहते हैं कि ये सारे लड़ाई झगड़े, ये सारे क्लियरिटी जो है ना आप उनको दो और यहाँ पे ये आगे बढ़े आपके साथ, ठीक है। यहाँ पे न्यू बिगनिंग का तो मुझे दिख ही रहा है कि हाँ ये न्यू बिगनिंग करने को अब तैयार हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये पर्सन जो है धीरे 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 करके जो है ना यहाँ पे, हालांकि ये पर्सन को ऐसा भी लग रहा है कि पता नहीं आ, मैं न्यू बिगनिंग तो करना चाहता हूँ या करना चाहती हूँ, लेकिन फिर मुझे वो धोखा मिलेगा नहीं मिलेगा मुझे नहीं पता, लेकिन मुझे करना है उसके साथ, ठीक है, मुझे न्यू बिगनिंग करना है उसके साथ। तो यहाँ पे मुझे यही दिख रहा है। और यहाँ पे एस ऑफ पेंटिकल्स भी है, अगेन यहाँ पे मैनिफेस्टेशन हुआ है, मैनिफेस्ट किया है। अच्छा हाँ, चैंटिंग के लिए आप लोग बहुत सारे लोग कमेंट बॉक्स में आप पूछ रहे थे कि चैंटिंग मैम कैसे करते हैं, प्लीज़ बताइए। तो देखो चैंटिंग होती है, इसे हम सुबह में, दोपहर में, शाम, रात को कर सकते हैं, ठीक है। आपको जब भी टाइम मिले आपको 10 से 20 बार एक वर्ड होता है उसको जो है ना अपने पार्टनर के लिए जो है बार-बार बोलना पड़ता है, ठीक है। जैसे कि होता है कि डिवाइन टुगेदर, डिवाइन टुगेदर, है ना, डिवाइन टुगेदर यानी कि क्या है कि हम दोनों का साथ जो है ना, हम दोनों का साथ, हम दोनों का रियूनियन हो जाए, इसके लिए ये यूज़ किया जाता है, डिवाइन टुगेदर, डिवाइन टुगेदर, है ना। आप अपने पार्टनर, पार्टनर को विजुअलाइज करोगे और उसके बाद ये टेक्निक को यूज़ करोगे। दिन में भी, सुबह में भी, सबसे पहले सुबह करनी है आपको, जब आँख खुलती है उस वक्त करनी है, और उसके बाद दोपहर में टाइम मिलता है दोपहर में करो, और फिर शाम को कर सकते हो, और एक बार रात में करना है जब आप बिस्तर पे जाते हो तब करना है, ठीक है। तो इसको चैंटिंग कहते हैं। 10 से 20 बार आप लोग करो, 21 बार करोगे तो बहुत अच्छा रहेगा, ठीक है, क्योंकि मैं, मुझे लगता है कि 21 बार करना ज़्यादा बेहतर है और जल्दी रिजल्ट मिले इसके लिए जो है ना। देखो रिज़ल्ट की चिंता मत करना, ठीक है, रिज़ल्ट की चिंता मत करना, हो सकता है कि 2 दिन ही करो वापस आ जाए, है ना। तो चैंटिंग ऐसे करते हैं और यही है रियूनियन का, मैंने बता दिया, ठीक है। चलो रीडिंग का टॉपिक देखते हैं। यहाँ पे आपके पर्सन जो है आ, आपसे जो है ना रियूनियन चाहते हैं, आपके साथ न्यू बिगनिंग चाहते हैं ये पर्सन। यहाँ पे मुझे यही दिख रहा है कि आपने जो दुआएं मांगी हैं, ठीक है, आपके पर्सन के लिए आप जो अभी भी दुआएं मांग रहे हो उसमें जो है ना आप अपने पार्टनर के लिए मांग रहे हो, और यहाँ पे मुझे यही दिख रहा है कि हाँ यहाँ पे तो कुछ जो है ना यहाँ पे चेंजेस आने वाले हैं, यानी कि न्यू बिगनिंग होने वाली है। तो आपके पार्टनर क्या चाहते हैं, फिर से इस रिलेशनशिप को एक नया रूप देना, एक नया आकार देना, है ना। कहते हैं ना कि रिलेशनशिप ख़राब हो जाता है ना तो फिर बड़ी प्रॉब्लम होती है, तो वही है आपकी प्रॉब्लम जो है ना आपके पार्टनर ये ख़त्म करना चाहते हैं, यानी कि इस रिलेशनशिप में जो प्रॉब्लम है ना उसको ख़त्म करना चाहते हैं और फिर से एक नई ज़िंदगी, एक नया तरीके से स्टार्ट करना चाहते हैं। फोर ऑफ वैंड्स, यहाँ पे मैंने कहा ना कि नई ज़िंदगी, नई ज़िंदगी का मतलब है शादी, है ना। अगर शादी हो गई है तब तो बहुत अच्छी बात है, आगे के बारे में, फ्यूचर के बारे में सोचा जा रहा है, बच्चों के बारे में सोचा जा रहा है, यहाँ पे एंजॉय करने के बारे में सोचा जा रहा है। तो आपके पार्टनर आपसे चाहते हैं क्या, जिनकी मैरिज नहीं हुई है उनसे मैरिज करना चाहते हैं आपके पार्टनर, और जिनकी मैरिज हो गई है यहाँ पे वो चाहते हैं कि आगे अपनी लाइफ में आप दोनों साथ में बढ़ो, है ना, एक दूसरे के साथ बढ़ो, ठीक है।
तो यहाँ पे मुझे ये भी दिख रहा है। ओके, सो यहाँ पेज ऑफ अगेन मेरे पास कार्ड है, पेज ऑफ कप्स का कार्ड अगेन मुझे बता रहा है वही एनर्जी कि आप भी इनको प्रपोजल दो और ये भी आपको प्रपोजल दे। मैंने आपको उस वक्त ही बताया था कि प्रपोजल देने के बारे में जो है ना आपके पार्टनर सोच रहे हैं। तो यही है मेरे पास, यही कार्ड्स हैं जिसके अनुसार से मुझे ये दिख रहा है, ठीक है। तो आ, यहीं पे रीडिंग को हम ख़त्म करते हैं क्योंकि रीडिंग ज़्यादा लंबी हो जाएगी, है ना। तो आखिर आपके पार्टनर क्या चाहते हैं आपसे, आपसे आपके पार्टनर आपसे चाहते हैं आपके साथ ज़िंदगी भर रहना, है ना। तो ये है। सो गाइज़ ये रही आज की reading. So thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और खुश रहिए। बाय।